आज मैं एक नई recipe लेकर आई हूँ आपके लिए। आज मैंने काजू और narial ke ladoo बनाए हैं। इसके लिए हम एक कटोरी काजू लेंगे। काजू को मैंने मिक्सी में ऐसे पीस लिया है। इसको पीसने के बाद हम एक कप चीनी लेंगे और आधा कप इसमें पानी डालेंगे और चीनी के घुलने तक हमने इसको पकाना है। एक तार वाली चाशनी बनाकर हमने तैयार कर लेनी है। ये देखिए, चीनी जो है अच्छी तरह पानी में घुल चुकी है। एक तार वाली चाशनी बनकर हमारी तैयार है। अब हम इसमें काजू का बूरा डाल देंगे और इसको हमने अच्छी तरह से इसमें मिक्स करके पका लेना है जब तक कि ये थोड़ा थिक ना हो जाए। अच्छी तरह मिक्स कर देंगे। ये बहुत टेस्टी मिठाई बनती है। जिस तरह मैं लड्डू बना रही हूँ इसी तरह ही इसकी kaju की बर्फ़ी भी बन जाती है। इसमें थोड़ा सा हम घी डाल देंगे जब ये हल्का सा पक जाएगा। घी डालने के बाद मिक्स कर देंगे और इसके बाद हमने इसमें थोड़ा इलायची पाउडर डाल देना है और हमारा ये मटेरियल लड्डू का बनकर तैयार हो गया है। ये थोड़ा थिक हो गई, हो चुका है। अब हम इसको ठंडा, थोड़ा सा हल्का ठंडा हो जाएगा तब हम इसको ट्रांसपेरेंट शीट में निकाल लेंगे। और इसको मैंने हाथ से ऐसे थोड़ा-थोड़ा थपथपा दिया है ताकि ये थोड़ा स्मूथ हो जाए। इसके बाद हमने एक घंटे के लिए इसको फ्रिज में रख देना है। और ये एक घंटे के बाद देखिए ये सेट हो चुका है, ये हल्का सा हार्ड हो चुका है। अब हाथों पर घी लगा लेंगे और ऐसे लड्डू तैयार कर लेंगे। इसी तरह सारे लड्डू हम बनाकर तैयार कर लेंगे। इसके बाद नारियल का चूरा लेंगे और उसमें लड्डू जो है उनको कोट कर लेंगे। ये बहुत टेस्टी मिठाई बनती है। और ये देखिए हमारे लड्डू बनकर तैयार हैं। इसी तरह सारे लड्डू मैंने तैयार कर लिए हैं। ये बहुत ही टेस्टी और इजी recipe है। Thanks for watching my video. Please like and share my video and subscribe my channel. Thank you.